अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम बात करेंगे about length contraction. Last lecture में हमने चार स्टडी की थी कंसिक्वेंसेस ऑफ लॉरेंट्ज़ ट्रांसफॉर्मेशन, उनमें से जो सब फर्स्ट वाली थी वो थी length contraction. तो आज के लेक्चर में हम length contraction का जो है वो इंट्रोडक्शन भी डिस्कस करेंगे, साथ में हम इसको एक्सप्लेन भी करेंगे कि ये होती क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको स्टार्ट करते हैं इसके इंट्रोडक्शन के साथ। तो इंट्रोडक्शन है a phenomena that a moving object's length is measured to be shorter than its proper length is called length contraction. अब यहाँ पे लफ्ज़ कॉन्ट्रैक्शन से मुराद के कोई चीज़ कॉन्ट्रैक्ट हो रही है हमारे पास, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन से रिलेटेड है कोई चीज़। तो ये है क्या, ये हमारे पास एक ऐसा फिनोमिना है जिसके अंदर कोई भी जो मूविंग अब किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट की जो लेंथ है अगर उसको मेजर करें ना तो वो वो छोटी होती है हमारे पास, शॉर्टर होती है किसकी निस्बत, देन इट्स प्रॉपर लेंथ। जो उसकी जो रेस्ट की हालत में जब वो ऑब्जेक्ट पड़ा हो, अगर उसकी हम लेंथ को मेजर करें, उसकी जो लेंथ होगी ना उस लेंथ से छोटी होगी उस उसी ऑब्जेक्ट की लेंथ कब, जब वो मूव कर रहा होगा, ठीक है। अब बात यहाँ पे ये होती, क्वेश्चन यहाँ पे ये रेज होता है कि क्या अभी हम जैसे हमारे यहाँ पे कोई भी जो है वो गाड़ियाँ मूव कर रही होती है, हम खुद पैदल ट्रैवल ट्रैवल कर रहे होते हैं, कि हमारी लेंथ में भी फ़र्क आता है? नहीं आता, बिल्कुल नहीं आता। तो फ़र्क कहाँ पे आता है, तो length contraction कहाँ पे होती है? length contraction वहाँ पे होती है जब कोई भी ऑब्जेक्ट है वो मूव तो करता है बट मूव किस स्पीड के साथ करता है, comparable to speed of light, यानी कि three into ten raise to the power eight metre per second speed की रफ्तार से जब कोई भी ऑब्जेक्ट मूव करेगा तो उसकी जो ओरिजिनल लेंथ है वो उसकी प्रॉपर लेंथ से, उसकी जो मेजर्ड लेंथ होगी वो उसकी जो प्रॉपर लेंथ होगी उससे क्या होगी, शॉर्टर होगी, कम होगी, ठीक है। इसी का नाम है length contraction, इसको हम कहते हैं length contraction, ठीक है स्टूडेंट। तो ये थी, ये है इसकी मैथमेटिकल फॉर्म, ठीक है। तो ये इसमें फैक्टर्स कौन कौन से, एल क्या है, एल नॉट क्या है, ठीक है, अगर लॉरेंट्ज़ फैक्टर का साथ में यूज़ हो रहा है, इन सारी चीज़ों को हम ड्राइव करेंगे वन बाय वन करके एक्सप्लेनेशन में। तो सबसे पहले जो है वो हम इसको इसके एक्सप्लेनेशन से स्टार्ट करते हैं। Consider two frame of reference S and S dash having x y z and x x dash y dash z dash coordinates respectively as shown in figure. तो यहाँ पर भी बेसिकली हमने दो फ्रेम ऑफ रेफरेंस ले लिए, एक एस है, एक का नाम एस डैश है, ठीक है। इनके जो कोऑर्डिनेट्स है वो है हमारे पास, एस के जो कोऑर्डिनेट्स है वो एक्स वाई जी हैं और एक्स डैश के जो है, सॉरी जो एस डैश के जो कोऑर्डिनेट्स है वो क्या है हमारे पास, एक्स डैश वाई डैश और जी डैश है, ठीक है। उसके बाद देखें, let L naught is equal to x2 minus x1 be proper length of a rod in S frame in which the rod is at rest, ठीक है। फ़र्ज़ कर लेते हैं कोई भी हमारे पास एक रॉड है, ठीक है, एक रॉड यहाँ पे भी देखें और एक समझ ले कि यहाँ पे भी एक हमारे पास एक रॉड है, ठीक है। उसकी लेंथ क्या है, उसकी लेंथ है हमारे पास एल नॉट, ठीक है, ठीक है। तो उसके बाद देखिए Now if if same rod is placed in S dash frame moving with velocity v along x axis, ठीक है, तो अब हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि कहीं उसी लेंथ की एक और रॉड को जो है वो हमने एस डैश फ्रेम के अंदर भी प्लेस किया। बेस जैसे यहाँ पे ये जो रॉड है ना, इसी तरह उसको भी यहाँ पे ना ड्रा कर लेना, ठीक है, इसको बना लेना, ठीक है, क्योंकि दो रॉड का ये हम आप इस्तेमाल कर रहे हैं, एक है हमारे पास एस फ्रेम है और एक है हमारे पास एस डैश फ्रेम है, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो है वो आप एक रॉड ड्रॉ करेंगे। सो आगे देखें, then its length viewed from S dash frame is given by, तो उसकी जो लेंथ है एस डैश फ्रेम से जब हम उसको देखेंगे तो एल नॉट हमारे पास किसके बराबर होगा, X two minus X one. अब ठीक है, ये जो उसकी प्रॉपर लेंथ होगी, ठीक है, और जो एल है वो हमारे पास क्या होगा, X two dash minus X one dash, ठीक है। इनको हम क्या देते हैं equation number one and equation number two. According to first Lorentz transformation equation, पहली तो जो हमने जो लॉरेंस ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन ड्राइव की तो उसमें हमारे पास क्या था, x is equal to x dash minus V T dash divided by Lorentz factor, ठीक है, ये था हमारे पास, ठीक है। सो सिमिलरली यहाँ पे हमारे पास जो एक्स वन है वो हमारे पास इस चीज़ के बराबर आ जाएगा और जो एक्स टू है वो हमारे पास इस चीज़ के बराबर आ जाएगा, ठीक है। पुट एन वन इन, यहाँ पे जो है इनको इस क्वेश्चन नंबर वन में पुट कर देना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन में हमने उनकी जगह पर उनकी वैल्यूज़ को, यानी कि ये इक्वेशन एक्स टू की जब उसकी वैल्यू एक्स वन की जगह पर उसकी वैल्यूज़ को पुट कर दिया, ठीक है। जब हम इनका एलसीएम लेकर इनके आपस में जो है वो कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे देखें तो हमें क्या मिलेगा, एक्स टू डैश और एक्स वन यानी कि वी टी जो है वो आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे और पीछे हमारे पास क्या रहेगा, एल नॉट की हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, ये वाली आ जाएगी, ठीक है। तो एल नॉट क्या है बेसिकली, एल नॉट जो है वो प्रॉपर लेंथ है और एल जो है वो उसकी मेजर्ड लेंथ होगी, ठीक है। So from equation number two, equation number two में देखिए हमारे पास, इक्वेशन नंबर टू में हमारे पास क्या है, देखिए equation number two, equation number two को पहले एक दफ़ा देख लें, ठीक है। इक्वेशन नंबर टू थी हमारे पास L is equal to X two dash minus X one dash, ठीक है। तो हमारे पास है इक्वेशन नंबर टू, तो यहाँ से देखें एल ओवर, अब देखें ये वाला जो फैक्टर है आपको ये वाला जो फैक्टर नज़र आ रहा है, ठीक है। अब इस फैक्टर की जगह पे, ठीक है, इक्वेशन नंबर टू में देखिए हमारे पास ये जो एक्स टू डैश और एक्स वन डैश है ये किस चीज़ के बराबर है, एल के बराबर आ रहे हैं ना, ठीक है। तो उसकी जगह पे हमने जस्ट एल को पुट करते हैं, ठीक है, यानी कि इन दो फैक्टर्स की जगह पे हमने क्या पुट कर दिया, एल पुट कर दिया, ठीक है, बस इतनी सी चेंज की है। सो यहाँ से जो है वो ये जो पूरा का पूरा फैक्टर है उधर जाके एल नॉट के साथ जाके मल्टीप्लाई हो जाए तो उसको हम सीधा करके लिख लेते हैं। सो हमारे पास एल किसके बराबर आ गया, L is equal to L naught into square root one minus V square over C square, ठीक है। और यही हमारे पास क्या है, length contraction का फार्मूला है, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए हमारे पास ये जो आ, ये जो L minus L is less than L naught, कैसे, क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी अगर अगर वन में से अगर कोई भी चीज़ माइनस हो रही हो ना तो वो और उसका हम स्क्वायर रूट तो वो और ज़्यादा छोटी होती है, ठीक है।
देखिए इसके साथ भी वन मौजूद है ना, इसके साथ भी वन मौजूद है, ठीक है। उसमें से कोई चीज़ माइनस भी हो रही है, साथ में उसका स्क्वायर रूट। अब एक माइनस ले रहे हैं तो और छोटी हो रही है, अब छोटी चीज़ का जब हम स्क्वायर रूट लेते हैं तो वो और ज़्यादा छोटी हो जाती है, ठीक है। तो इसका मतलब है यहाँ पे जो एल not factor है ये क्या है हमारे पास, लेस देन है किससे, या वो एल से, ठीक है। सो ये I am sorry, यहाँ पे मैं तो थोड़ा सबको उलट बता दिया। यहाँ पे वो छो ये एल नॉट की वैल्यू छोटी तब होती जब हम उसको डिवाइड कर रहे होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्योंकि इसके साथ मल्टीप्लाई हो रही है तो ये क्या होगी, उससे उससे बड़ी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास जो एल नॉट की वैल्यू है ये क्या आ रही है हमारे पास, ग्रेटर देन आ रही है एल से वैल्यू, ठीक है। L is less than L naught, या फिर आप इसको बेहतर होगा आप इसको रीड आउट करेंगे L naught is greater than L. तो यहाँ पे बेसिकली हमारे पास जो जो एल नॉट है ना ये क्या है, प्रॉपर लेंथ है, यानी कि ओरिजिनल लेंथ है, और एल क्या है, ये वो मेजर्ड लेंथ है जब वो ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, वो रॉड मूव कर रही थी, ठीक है। सो इसको हम देख सकते हैं, this shows that the length in moving frame of reference becomes shorter which is known as length contraction. और इसी को हम क्या नाम देते हैं, length contraction का नाम देते हैं। छोटी सी एग्जांपल को देख लेते हैं। Let a spacecraft of hundred centimetre length is moving with half velocity of light, what will be its length contraction, ठीक है। कोई एक स्पेस क्राफ्ट है जिसकी जो लेंथ है वो हंड्रेड सेंटीमीटर है, ठीक है, वो स्पीड ऑफ लाइट के half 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 of velocity of light से वो मूव कर रहा है, ठीक है। तो उसकी length contraction क्या होगी, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉपर लेंथ हमें उसकी दी हुई है हंड्रेड, ठीक है, वेलोसिटी हमें दी हुई है सी ओवर टू से, डेफिनेटली सी ओवर टू क्योंकि हाफ थी, फिर तो length contraction हमने फाइंड करनी है। फार्मूला हम जानते हैं कि हम ये होता है, ठीक है, जस्ट उसकी सिंपल वैल्यूज़ पुट कर दी, ठीक है। वी की जगह पे क्या आ गया, C C square over two आ गया, ठीक है। अब उसको जब जब हम मज़ीद सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास ये टर्म रहा है, सी से स्केयर से सी स्केयर कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो जिसको जब हम जो है वो सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो है वो आंसर क्या आएगा, हमारे पास ये चीज़ आ रही है hundred into three over four square root, ठीक है। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आता है, eighty six point four centimetre उसकी जो है वो लेंथ। तो इस तरह से जो है वो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स आपसे पूछी जा सकती है एग्जाम के अंदर, ठीक है। नोट, एक छोटा सा नोट आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। ये क्या है, length contraction of an object moving with a comparable velocity to velocity of light, ठीक है। अब हमने बात तो की थी कि जब भी कोई ऑब्जेक्ट जो है वो स्पीड ऑफ लाइट के कंपेरेबल वेलोसिटी से मूव करता है तो उसमें length contraction होती है। अब ज़रूरी तो नहीं कि जो है वो हर ऑब्जेक्ट ने स्पीड ऑफ लाइट, अगर वो स्पीड ऑफ लाइट के फिफ्टी परसेंट उसके कंपेरेबल वेलोसिटी से मूव करे फिर कितनी length contraction होगी, ठीक है। उन ये छोटे छोटे एम सी क्यूज़ के लिहाज से आप इसको देख सकते हैं। If v is equal to zero the length length is equal to hundred, यानी कि जो है अगर हमारे पास जो वेलोसिटी है ना वो ज़ीरो होती है, यानी कि बिल्कुल भी उसके कंपेरेबल में नहीं है, तो तब तो हमारे पास ओरिजिनल लेंथ ही रहेगी। अगर जो है वो कोई भी जो वी है वो हमारे पास क्या है, फिफ्टी परसेंट ऑफ सी है, ठीक है, तो यानी कि स्पीड ऑफ लाइट के half of speed of light इसके इक्वल वेलोसिटी से मूव करती है, फिर हमारे पास length contraction कितनी आएगी, सेवेंटी परसेंट रह जाएगी, ठीक है, सेवेंटी सेंटीमीटर रह जाएगी। तो इसी तरह जब वो सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ सी होगी तब हमारे पास length contraction कितनी होगी, फोर्टी। और इसी तरह जब नाइन्टी परसेंट ऑफ सी होगी तो उसमें हमारे पास length contraction कितनी होगी, ट्वेंटी। और जब हंड्रेड परसेंट ऑफ सी होगी तो तब वहाँ पर हमारे पास क्या होगी, length contraction बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपने जो है वो बातें एम सी क्यूज़ के लिहाज से थोड़ी सी याद रखनी है। तो ये था स्टूडेंट्स आज का हमारा लेक्चर, जिसके अंदर हमने जो है वो first consequence of Lorentz transformation को डिस्कस किया, जो कि थी हमारे पास लॉरेंट्स length contraction. उम्मीद करता हूँ बिल्कुल अच्छे से क्लियर हुआ होगा आज का टॉपिक। सो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।